हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? तो काफ़ी सारे बच्चों का डाउट क्वेरी कि सर fundamental of investment कब स्टार्ट होगा और कैसे होगा, कौन पढ़ाएँगे सेमेस्टर छः के अंदर, तो मैं उन सभी चीज़ों पे बात करूँगा। सबसे पहले प्रोग्राम और ऑनर्स में साथ के साथ इसी वीडियो में डिस्कस कर लूँगा, तो जो बच्चे प्रोग्राम वाले हैं उनको भी पता चल जाएगा, ऑनर्स वाले हैं उनको भी पता चल जाएगा। तो मैं fundamental of investment से पहले आपके मैं सब्जेक्ट्स बता दूँ। जो b.com ऑनर्स के बच्चे हैं, मैं एक ही में कवर करना चाहता हूँ, लंबी वीडियो हो जाएगी बट आपको पता चल जाएगा। इनके पास दो कोर सब्जेक्ट हैं, दैट इज जीएसटी और दूसरा है आपका ऑडिट एंड कॉर्पोरेट गवर्नेंस, ठीक है। तीसरा सब्जेक्ट इनका fundamental of investment और एक और सब्जेक्ट है शायद चॉइस है उसके अंदर और मैं मुझे याद नहीं है। चौथा सब्जेक्ट है इंटरनेशनल बिजनेस और ये कॉलेज के कॉलेज डिपेंड करेगा, इनमें चॉइस दे रखा है। तो सबसे पहले हम जो स्टार्ट करने जा रहे हैं fundamental of investment BCom honours के अंदर भी है और b.com प्रोग्राम की बात करें तो नंबर वन मैनेजमेंट अकाउंट एक सब्जेक्ट है, ऑनर्स वाले तो बच्चे पहले ही पढ़ के आ चुके हैं। दूसरा हमारा है यहाँ पे FOI फंडामेंटल इन्वेस्टमेंट और इसमें चॉइस में क्या दे रखा है हमें सर, आ, वैसे मैनेजमेंट में भी चॉइस है आपका इंडस्ट्रियल लॉ का, foi है और foi के चॉइस में दे रखा है आपको ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर। तीसरा सब्जेक्ट मैक्रो इकोनॉमिक्स है, तो कॉलेज टू कॉलेज sol के अंदर कंपलसरी है। चौथा सब्जेक्ट है एडवर्टीजमेंट और एक तो चॉइस है, ये सब्जेक्ट्स है। काफी सारे बच्चों का था टारगेट, अगर देखा जाए मैक्सिमम बच्चों का, तो उनका रहता है कि सर जब हम b.com करें ना तो b.com करने के बाद हमें फर्दर आगे कुछ कोर्सेज करनी है। b.com के बाद मैं एक करियर काउंसलिंग के क्लासेस लूँगा और मैं जो रियली जो जिन्होंने वो सब्जेक्ट पास आउट किया है मैं उनसे मिलवाऊँगा और वो सारी बातें होंगी। उनका कहना है कि सर <clears throat> हम ना आगे फर्दर एमकॉम, मैंने b.com ही लिख दिया, एमकॉम या फिर फर्दर देखा जाए तो एमबीए या फिर सीपीए या सीएफए या एसीसीए या सीएमए, तो ये ऐसे कोर्सेज है, साथ के साथ सीए भी है, सीएस भी है। तो कॉमर्स का जो एक क्रीमी कोर्स बन जाता है, इन्वेस्टर बैंकिंग भी हो जाता है, तो ये कुछ कोर्सेज बन जाते हैं जो कि कॉमर्स फील्ड के बच्चों का डिजायरेबल है। ये मैं नहीं कह रहा कहाँ से करना है नहीं करना वो चीजें। तो इन सभी के अंदर कहीं ना कहीं फंडामेंटल ऑफ जो इन्वेस्टमेंट है ना वो सब्जेक्ट आ जाता है बीच में, ठीक है। fundamental of investment, इन्वेस्टमेंट का मतलब मैं अगर आपको समझाऊं ना तो शेयर्स, डिबेंचर, इनमें पैसा लगाने से है। यानी सीधी बात बोलूं ना तो शेयर मार्केट।
और इसको तो सबने देखा ही है कि शेयर मार्केट होता क्या है। तो फंडामेंटल के मतलब आपके क्या-क्या सिद्धांत है, मतलब इसको इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपको क्या-क्या चीजें ध्यान रखना चाहिए, कंपनी के किस-किस पॉइंट्स को फोकस करना चाहिए, बैलेंस शीट, क्योंकि balance sheet, P and L ये सब सब सीख चुके हो, टैक्स वगैरह भी सब आपने सीख लिया है, लेकिन नाउ आपको अब डिसीजंस लेना है एक तरीके से। हालाँकि ये एफएम फाइनेंशियल मैनेजमेंट का ही एडवांस वर्जन है, बड़ा छोटा सा सिलेबस है, ज्यादा बड़ा सिलेबस नहीं है इसका देखा जाए तो, लेकिन हाँ जो बच्चे नहीं पढ़ेंगे उनके लिए बहुत बड़ा सिलेबस है। तो जैस जितना सिलेबस एफएम का था उतना इसका मान लो सेम इक्वल टू, ठीक है। तो sir fundamental of investment BCom programme semester six के अंदर, ऑनर्स के अंदर, सिक्स के अंदर, मतलब ऑनर्स और प्रोग्राम दोनों में ही है। तो मैं हर बच्चों को बोलूंगा अगर कोई बच्चा सब्जेक्ट चूज करने आ रहा है तो बहुत सारे बच्चों ने पहले ही रजिस्ट्रेशन कर लिया है। तो fundamental of investment की क्लासेस वगैरह कैसे रहेंगी, मैं एक बार सब्जेक्ट को अंदर क्या-क्या है, यूनिट आप जैसा जानते हैं कि हर किसी में पांच ही यूनिट होता है। तो पहला यूनिट ऑलवेज थ्योरी का होता है, लेकिन इसके अंदर फर्स्ट यूनिट में जो रिटर्न एंड रिस्क है ना, ये थोड़ा प्रैक्टिकल है। एक तो ये प्रैक्टिकल चैप्टर हो गया, ठीक है। इसके बाद बॉन्ड के अंदर पूरा का पूरा प्रैक्टिकल है। अप्रोच, इक्विटी एनालिसिस, ये थोड़ा थ्योरी है और थोड़ा प्रैक्टिकल है अगर मैं बताऊं तो। अब देखोगे जैसे रिटर्न रिस्क कि हम इक्विटी में कैसे पता करें कि हमें पैसे लगाने चाहिए या नहीं लगाने चाहिए। कल परसों आपने सुना होगा न्यूज़ में एचडीएफसी का शेयर आठ परसेंट टूट गया, बहुत लोगों को बहुत नुकसान हो गया। तो क्यों टूटा ये आठ परसेंट, क्या फंडामेंटल्स रीजंस रहे होंगे? अगर आप चीज़ों को पहले से स्टडी करते तो शायद आपके वहां पे पैसे नुकसान नहीं होता। सर बॉन्ड्स, बॉन्ड्स यानी आप कई बार शेयर मार्केट बहुत ज़्यादा नीचे डाउन चला जाता है, जैसे कोविड के टाइम पे टूट गया, तो बॉन्ड में क्या होता है, फिक्स रेट ऑफ रिटर्न मिलता है। तो क्या हमें बॉन्ड पे स्विच करना चाहिए? नहीं, क्योंकि मार्केट में देखो वही पैसा लगाता है जो कि अपने पैसे को स्विच भी करता है। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट तो होता ही है, लेकिन स्विच भी करता है। मार्केट डाउन जाती है तो पैसे निकाल के वो बॉन्ड में डाल देता है ताकि वहां से इंटरेस्ट आता रहे और उसका पैसा वैल्यू सेम बना रहे, ठीक है ना। इक्विटी शेयर कैसे एनालिसिस किया जाए, यानी अगेंस्ट शेयर मार्केट से dividend decision, discount, PE ratio. हालांकि आपने पीई रेशियो तो पहले भी थोड़ा बहुत देखा है, डिविडेंड डिस्काउंट मॉडल भी देखा, तो कहीं ना कहीं उससे थोड़ा बहुत रहेगा। इसके बाद पोर्टफोलियो, पोर्टफोलियो का मतलब समझते हो कि जैसे आपने सुना होगा कि झुनझुनवाला इतना अमीर है, आ, ये राकेश झुनझुनवाले की मैं बात कर रहा हूँ, या फिर उसके पोर्टफोलियो में बहुत, जो शेयर मार्केट में थोड़ा भी दिलचस्पी रखते होंगे तो उनको समझ में आ रहा होगा मैं क्या बात कर रहा हूँ। तो मैं अभी तो वो चीजें मैं बता नहीं सकता, जब हम चैप्टर को पढ़ेंगे तो एक एक पार्ट को एकदम खोल के पढ़ने वाले हैं, पूरा प्रैक्टिकल है तो मजा आएगा। इनफैक्ट किसी सेशन में मैं लाइव ट्रेडिंग करके भी दिखा दूंगा कि किस तरीके से ट्रेडिंग होता है, थोड़ा बहुत आपको पता है। देखो शेयर मार्केट में पैसे लगाना गलत है, लेकिन शेयर मार्केट का जानकारी रखना गलत नहीं है, ये मैं मान लो। यानी शेयर मार्केट में पैसे लगाना गलत है तो जानकारी क्यों रखूं, मतलब हर पर्सन को सूट नहीं करता ये एक तरीके से, मेरा मानना ये है। तो सर क्योंकि मैं पिछले अगर मैं बात करूं ना तो मैं शेयर मार्केट में दो हज़ार आठ अपने ट्वेल्थ के टाइम से मैं इसके अंदर था।
ट्वेल्थ में बहुत तगड़ा क्राइसिस आया था, उस टाइम पे मैंने निफ्टी बाईस सौ देखे हुए, निफ्टी बाईस सौ, अब तो शायद बाईस हजार है, निफ्टी बाईस सौ। सेंसेक्स देखे हुए मैंने छह हजार, सात हजार, अब तो सेंसेक्स पचास साठ हजार के आसपास पहुँच गया है। शेयर्स के प्राइस, जो आज शेयर्स के प्राइस आपके एक लाख रुपए है, एमआरएफ का शेयर मैंने पच्चीस सौ छब्बीस सौ में देखा हुआ है, आज वो एक लाख प्लस है एमआरएफ का शेयर। तो जो स्टॉक मार्केट है ना, मैंने स्टार्टिंग से देखा हुआ है। अभी आप लोगों को डेरिवेटिव वगैरह पढ़ाया जाएगा, जैसे इसके अंदर देखा जाए म्यूचुअल फंड क्या होता है, पोर्टफोलियो क्या होता है, ये सारी चीजें आपको अभी पढ़ाया जाएगा। लेकिन इन सभी चीज पे मैंने प्रैक्टिकली ट्वेल्थ क्लास में जब मैं था, पास आउट हुआ था, तो मेरा इंटरेस्ट था, हालाँकि बहुत नुकसान भी हो गया उस टाइम पे मेरे लिए। उस टाइम पे बहुत पाँच छः हज़ार का ही नुकसान बहुत बड़ा नुकसान माना जाता है। तो ये सारी चीज़ें मैंने प्रैक्टिकली देखा है, तो मैं प्रैक्टिकली भी कंपेयर करके आपको क्लास के बीच-बीच में बताता रहूँगा। स्टॉक एक्सचेंज क्या है, इन्वेस्टर, तो ये एक तरीके से थ्योरी का पार्ट है, ठीक है ना। ये क्या है हमारा थ्योरी का। हाँ, डेरिवेटिव में बड़ा मजा आएगा, एफएनओ में ऑप्शन, कॉल, पुट, तो जो बच्चे कनेक्टेड होंगे मेरी बात को समझ रहे होंगे। तो मेरा सिंपल सा कहना है कि इस बैच को हमने स्टार्ट कर दिया है चैप्टर वाइज। जो फर्स्ट क्लास मैं लूँगा इसके अंदर सारी की सारी क्लास आपकी लाइव होने वाली है, क्योंकि इसके अंदर कोई प्री रिकॉर्डेड नहीं है। तो थोड़ा बहुत जिन बच्चों का, अ, रेगुलर के अंदर इंटरनल वगैरह होता है, मैं कोशिश करूँगा जल्दी जल्दी करा के फास्ट सिलेबस खत्म कर दूँ। मेरा टारगेट ये है कि मैं अप्रैल के अंदर इसका सिलेबस खत्म करूँ, अप्रैल के अंदर, क्योंकि फिर इंटरनल वगैरह आ जाते हैं तो फिर परेशान हो जाते हैं, क्योंकि इसके अंदर प्री रिकॉर्डेड है नहीं, मैंने कोई रिकॉर्ड नहीं किया। तो अप्रैल के अंदर मैं आपका इसका सिलेबस डन कर दूँगा, ठीक है ना। और प्री रिकॉर्डेड होता तो फिर तो मैं धीरे धीरे कराता हूँ और बाकी रिकॉर्डिंग मिल गई, देख लो भाई आप, इसके रिकॉर्डिंग नहीं है तो अप्रैल तक डन करेंगे। यूट्यूब पे इसके वीडियो आने के चांसेस मतलब कि आएँगे, लेकिन बहुत डिले हो जाएगा, तो वो आप चीजें देख लीजिएगा। देखो एफएम में भी अभी डल ही रहा है, कैपिटल बस्टिंग डल रहा है, तो बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं सर अभी इतना डिले डाल रहे हो। कुछ बच्चे तो मेरे को ऐसे भी कमेंट में बोलते हैं अब क्या फायदा, एग्जाम तो हो गया। तो देखो अब बच्चों के पेपर चल रहे हैं, मैं तो कोशिश ही कर सकता हूँ और क्या करूंगा मैं, ठीक है ना। कोर्सेस इसके आ चुके हैं, लॉन्च हो चुके हैं, जिनको कोर्स जो एनरोल करना है डिस्क्रिप्शन में लिंक नंबर दे गया दिया हुआ है, वहां पे आप कम्युनिकेट करिए, आपको मिल जाएगा। अभी फिलहाल के लिए ये हम 500 में आपको दे रहे हैं, वैसे एमआरपी देखोगे वहां पे छह सौ पचास रुपए है। उसके पीछे रीजन है। अब आपके ना टोटल देखा जाए तो चार महीने के आसपास है, मई जून में पेपर होंगे, तो 500 डिवाइडेड बाय अगर आप चार महीने करते हो तो एक सौ सवा सौ रुपये महीने का आपका पड़ जाएगा, जो कि आप देख लो महंगा है या सस्ता। लाइव क्लास रहेगा, क्लास का टाइमिंग मैंने इसका रखा हुआ है एम डब्ल्यू एफ, मेरा फेवरेट डे होता है वैसे एम डब्ल्यू एफ, एफ एम इसलिए मैं एम डब्ल्यू एफ में रख रहा था, और जो थोड़ा सा सब्जेक्ट इंटरेस्टिंग होता है मैं एम डब्ल्यू एफ ही रखता हूँ, सेवन टू एट। क्या रखा है मैंने, M W F seven to eight evening में, आराम से, बड़े आराम से खत्म हो जाएगा। संडे वगैरह लगाना होगा तो हो जाएगा। तो बस यही बताना था, होपफुली आप अच्छे होंगे, और जिन बच्चों का पेपर अच्छा गया है वो एंजॉय भी कर रहे होंगे। तो हम ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे क्योंकि du वालों का पेपर ऐसा है ख़त्म हुआ और आ गया है ना, और आ गया फिर अब टेंशन हो जाती है यार, एकदम से ख़त्म हुआ फिर आ गया। और एफएम के अंदर लिटरली आप सभी ने कितना फेस किया प्रॉब्लम के सर कौन से यूनिट करें नहीं करें, सर ये बता दो। हालांकि पेपर आसान आया, आपका पेपर अच्छा चला गया, थैंक गॉड कि सब कुछ ठीक रहा हमारे साथ, लेकिन वही चीज़ें हम रिस्क नहीं लेना चाहते हैं। अब आप इसके बाद ना अगर इस सब्जेक्ट को पढ़ते हो तो शायद आप बैंकिंग में आराम से जॉब ले सकते हो, शायद आप इस बेसिस पे स्टॉक मार्केट जिनका काम होता है जैसे कि एंजल ब्रोकिंग हो गया, या फिर बहुत सारे ब्रोकर्स भी हैं जैसे कि आप मान के चलो एंजल ब्रोकिंग हो गया और भी मोतीलाल ओसवाल हो गया, तो यहाँ पे नौकरी मिलने की आपकी संभावनाएं बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। इसके साथ साथ एक दो सर्टिफिकेट कोर्स कर लेंगे हज़ार डेढ़ हज़ार के, तो जॉब जल्दी मिल जाएगी आपको, तो वो चीज़ें रहेंगी। तो ये नॉलेज तो जैसे हर इंसान को होना चाहिए, तो मेरे हिसाब से आपके पास होना चाहिए। बाकी फैसला आपका है, डिसीजन आपका है। तो मिलते हैं इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो में। ये था foi। अगली बार मैं कौन-कौन से चैप्टर में मैं इसको तोड़ूंगा, कितने चैप्टर पढ़ाऊंगा और किस तरीके से पढ़ाएंगे, वो सारी चीज़ें स्ट्रेटेजी स्टार्ट करेंगे। जो क्लास स्टार्ट होगा जो 26 जनवरी, यानी इस एक तो मंडे परसों तरसों है, उसने नेक्स्ट मंडे क्लास आपका फर्स्ट क्लास इसका डिलीवर्ड हो जाएगा बच्चों को लाइविंग टाइम में। तो thank you so much for watching video. Subscribe करने के लिए भी बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।